बगवान के जितने गुर्णगान करें बहुत थोड़े हैं किसी शिष्ण ने गोतम बुद्ध बगवान से पूछा था कि आपने तो बहुत कुछ प्राप्त किया है सब कुछ जाना है थोड़ा हमें भी बतलाईए तो बुद्ध कहते हैं कि जितना भी मैंने जाना है उसरफ ऐसे ही है जैसे प्रत्वी मेंसे कोई एक कंड को मैंने जान लिया हो यह अनन्त को यह परमेश्वर को कोई नहीं जान पाया है यह अनन्त है अखंड है अच्छीद है अभीद है अध्वैतम अच्छुतम अनादिम अनन्त रूपम आध्यम पुरान पुरसम नवयोवनम्च वेदे सु दुरलभम आध्यम आत्म भाग्तो गुविंदमादि पुरुशम तमावं भजामी वेदे सु दुरलभम उन्हें जानने के लिए चलोगे तो कभी नहीं जान पाओगे सु दुरलभम वेदे सु दुरलभम आध्यम आत्म भाग्तो लेइन आत्म भाग्तो यानि जो बगवान के परम प्रेमी भाग्त हैं अर्जुन जैसे उदव जैसे प्रलाद महराज जैसे ध्रू महराज जैसे अध्यूरलभ उनके लिए अध्यूरलभ है उनको भागवान को समझ पाना बड़ा सरल है क्यों? प्रेम आत्म भाग्तो क्योंकि प्रेम ही भाग्ते हैं प्रेम बड़ी चीज है प्रेम से ही परमीश्र को जाना जा सकता है और कोई कारण नहीं है कि शास्त्रों से जौन से जानने की कोशिश करी तो ब्यर्थ हो जागा भगवान को तो प्रेम से जाना जा सकता है प्रेम को ही भक्ति कहा है, भक्ति विलोच नेन, प्रेमाजन छुरिता, भक्ति विलोच नेन, भक्ति बरे नेत्र होने चाहिए, भक्ति के चक्षु होने चाहिए, प्रेम के चक्षु, तब उनकी पहचान होती है, जल्दी से पहचान होती है, फिर उन जर्रे जर्रे में नजर इसकी पहचान की वो छोटी छोटी चड़ीओं में भी वोही बसा हुआ है फूलों में उसी की गंद है सूरिये में उनी का प्रकाश है जल सरोतों में जल में स्वाद वोई है अगनी के रूप वोई है वायू के इसपर्ष वोई है आकाश में जो शब्द गुंसता है वो स्वेम भगवान ही है यह भगवान के कलाएं हैं विभूतिया हैं भगवान ने कहा कि वेदों में रिगवेद मैं हूँ लिए लिए कभी हम यह उठा के नहीं देखते हैं जल सरोतों में गंगा मैं हूँ आज वेग्यानी के इस नतीजे पर पहुँचे है कि संसार के जितनी भी नदिया हैं उनसे 25 गुणा अधिक ऑक्सीजन गंगा के जल में है इसलिए उसका महत्व है यह विदेश के वेश्टन कंट्रीज के वेग्यानी साइंटिस्ट ने इस बात को प्रूफ किया है विश्णु के चर्णों का धोया हुआ जो चर्णा मृत है वो जल है जो ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल में रखा था और भागी रत के प्रार्तना करने पर उस में से कमंडल में से एक धार जमीन प्राही वो गंगा है उसका महत्व है साइन्टिस्ट तो इस चीज़ को नहीं पहचान सकेंगे जान सकेंगे लिए उन्होंने जो अपनी यंत्रों से जो खोजबीन की है उन्होंने पाया कि विश्व में जितनी भी न दिया है उनसे 25 गुना अधिक ऑक्सीजन जीने की शक्ती गंगा की जल में है इसलिए गंगा जल का बड़ा महत्व है और जब आदमी शरीर त्यागता है तो गंगा जल उसको एक टप का डाल दो तो तुरंती बिश्व भगवान की याद करता है कि बिश्व के चरनों से आई हुई है उसकी परमगती हो जाती है अंतमतास हो गता भगवान की याद करती हुए शरीर छोड़िया है तो धन हो जाता है उप्राणी यम्यम वापी स्मरं भावं त्यज़त्यंते कलेवरं तम तमे वैती कौनते सदा तद्भाव भाविता अब्यास करेंगे जीवन भर तभी भगवान की अंतसमय में याद आती है और अंतसमय में याद बनी रही भगवान की तो निश्चित रूप से आप भगवान के धाम के वासी बन सकते हैं वैकुंठ के वासी बन सकते हैं केवल कहने मातर से नहीं कि पिता जी का स्वरगवास हो गया या वैकुंट सिदार गए कहने से नहीं कहने से काम नहीं चलता ओता आत्मा को तसलिद देने के लिए बोलते हैं ऐसे या उनको गए हुए प्राणी का सम्मान करने के लिए बोलते हैं ऐसे सीधा नहीं बोलते कि मेरा बाप मर गया बोलते हैं स्वर्गवास हो गया चिठियों में लिखते हैं पिता जी का स्वर्गवास हो गया है फलानी दिन बारुआ है जरूर पदारना अरी कृष्ण हरी कृष्ण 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 हरी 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 राम हरी राम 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 हरी हरी ये परमरहश्मई महामंत्र भगवान को रिजाने का इसके नामों का जिनोंने आस्वादन किया है उनको ये प्रभाव मालूम है ये हमारी आत्मा को, हमारी भावना को निखारने के लिए बहुत बल्शाली मंत्र है क्योंकि स्वाइम भगवान की पवित्र नाम इसमें है Holy Names of God पवित्र नाम ही आपको पवित्र कर सकते हैं बागी तो कोई जरिया नहीं है जो कपड़े में मेल जमा हो तो साबुन चाहिए तो तुरंत साफ और उज्वल हो जाता है Sunlight साबुन हो एकदम उज्वल हो जाता है ऐसे ही आपको कोई ऐसा पवित्र परम शक्तिवान नाम चाहिए जा भावना को उज्वल करें हमारे और हमारी भावना उज्वल होगी तब ही हम सुखी होंगे ये कभी नहीं भूलना हम जितनी गंदी भावना के होंगे उतने ही हम दुख में होंगे, पूरी तरह, पेन, एंग्जाइटीज, काम, क्रोध, मद, मोह, मतसर, लाल, ये सब हमको सताएंगे, चारतों से घेरेंगे, ये छे दुश्मन कहा है इनको, सडरी पूफ, ये सबसे बड़े दुश्मन है, हमारा पतन करने के लिए, हमको राश करने, हमारा हराश करने के लिए, हमको नरक तक लिए जाने के लिए, इनसे बचना चाहिए, यहाँ पर तीन गुणों का सत्रवे अध्याय में भगवान स्री कृष्ण ने बहुत बिशेज जोर दे करके अर्जिन को कहा है, बोला है, ग्यान उपदेश किया है, सरदा के भी सेमी बतलाया कि सरदा जो इद्या में होती है, सरदा का उदे होता है नाभी के इन्दर से, इद्या में आकर के इसका फूल खिलता है, सरदा बलवती होती है, सरदा के बिना प्रेम उद्य नहीं होता पहले सरदा उद्य होती है सरदा में प्रेम रुपी फल पकते हैं सरदा ही नहीं है आपको बगवान के परती या किसी के परती तो प्रेम कैसे उद्य होगा पिर सरदा कैसे उद्य हो ये भी समझ लेना चाहिए क्योंकि सरद्धा उद्ध होने के लिए हमको तत्व ग्यान चाहिए तत्व ग्यान से हमारी भावना उज्वल होती है एक माँ अपने बेटे को पुत्र को छोटे बच्चों को बार बार नाम ले ले के पुकारती है तो उनके प्रती बहुत इसने है पैदा हो जाता है जन्म के समय ना रहा हो लिए बच्चा दो साल का तीन साल का चार साल का आठ साल का डवलप जैसे जैसे बढ़ता है ऐसे ही और अधिक प्रेम बढ़ता है मा का क्यों? क्योंकि वो बार बार उसके नाम ले लेके दिन में सौ बार पुकारती है अरे बेटे, अरे रामलाल, अरे कृशनलाल, अरे जो भी नाम रख दिया हो तो प्रेम उद्ध होता है ऐसे कभी हम हरी को अब उनके नामों से पुकारते हैं तो हरी के प्रति हमारे इर्दे में प्रेम जागरी तो होता है प्रेम जागरी तो होता है तो फिर उनको जानने की कोशिश करते हैं जानने की कोशिश करते हैं भगवान को तो शास्त्रों को कंसल्ट करते हैं ज्यान प्राप्त करते हैं, गुरु जी के चर्णों में बैटते हैं, जिनको अन्वव हो गया है, रिलाईशन हो गया है, घगवान का आत्मा का साकषातकार हो गया है। ऐसे संतों के चरणों में जाके सर टेकते हैं, कि हमको भी कुछ ग्यान मिले, उस ग्यान से सर्द्धा पैदा होती है, जो अन्भावस माहान आत्मा ने किया, जिन्होंने तत्तु से उस इश्वर को पैचाना, जाना, वो ग्यान उपदेश करता है, उनके वाक्यों में सर्द्धा पैदा होती है, गुरु के वाक्यों में, फिर उन वाक्यों से प्रभु में सर्द्धा पैदा होती है, परमेश्वर में सर्द्धा पैदा होती है, तवी तव भगवान सरी कृष्ण ने उपदेश किया, तद्विध्धी प्रणी पातिन परिप्रश्नेन सेवया उपदेख्षंती ती ज्यानम ज्यानिनस्त तत्व दर्शिना हे अर्चुन तु मेरे किसी ऐसे भक्त की शरण में जा जो मुझे तत्व से जानता हो वो तुझे ज्यान उपदेश करेगा जिस ग्यान को प्राप्त करके तू मुझे जान लेगा तो ग्यान से भगवान को जाना जाता है, सरदा पैदा होती है सरदा से प्रेम के हमकूर निकलते हैं, प्रेम के फल पकते हैं, ब्रक्ष पड़े, बेल फैलते हैं प्रेम लता, प्रेम की बेल मीरा बाय जuciones गाती है अब तो प्रेम फैल गई अब तो बेल फैल गई आनन्द फल होई मेरो तो गिर्धर गोपाल दूसरो न कोई अभी तो गुरू को भी गिर्धर के गिर्धर गोपाल के बीतर ही देख रही क्योंकि गोपाल के भीतर ही सब हैं, सारे गुरु समाईतें, ब्रह्मा बिश्णु समाईतें, सारा विश्व ब्रह्मान समाईतें, इसलिए तो अद्वत कहें के बोला, भगवान को, कि सब कुछ तो उसके अंदर ही है, हम भी, आप भी, सारे पसूप पंची, जल, तालाब, सम सब भवान के अंदर हैं, तो गुरु जी भी भवान के अंदर ही हैं, बारनी, मीरा कहती है कि, मेरो तो गिर्दर गोपाल, दूसरों न कोई, जाके सिर्पे मोर मुकुट, मेरो तो पती सोही, संतन ढिंग, बैठ, बैठ, लोकलाज खोई, संतन के बीच में जाकर मेरा नाचनी लगी, भवान की गुणगान करने लगी, तात मात भाई बंधू, आपनों न कोई, मेरे तो गिर्दर गोपाल, दूसरों न कोई, अस्वन जल सीच, सीच, अब तो छट पटाती है प्रभू से मिलने, बहुत बियोगी नहीं बन गई, भगवान के विरह में, भगवान से मिलने के लिए, मीरा का हिरदय छट पटाने लगा, तो छट पटाता है भगत मिलने को तो प्रेम के आंसु मरते हैं मिलने के लिए कभी रुदन करता है कभी हसता है कभी की महा भाव में चला जाता है मीरा भाई कहती है अस्वन जल सीच सीच प्रेम बेल बोई अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई मेरो तो गिर्धर गोपाल अरी मा मेरा तो गिर्धर गोपाल है और दूसरा कोई नहीं है भगवान की शरण में आये भगवान के पवित्र नामों का जाप कीजिए ये शरण मा आने का एक सीधा मार्ग है उन्हें कभी नहीं बिसा रहे बिसा रहे उठते बैठते सोते जागते नाते दोते खाते पीते चलते फिरते बच्चों को खिलाते कमाई करते कभी भगवान को नहीं बुलाईए भगवान आपके इर्दे में आपके प्रतेक छोटे से छोटे भाव को भी भगवान पकड़ते मालूम है उनको क्या आपके करमों के विचारों के साक्षी है पूरे विश्व के साक्षी भगवान है आत्मा के अंदर वो विशेष्टा है जो परमात्मा के अंदर है परमीश्वर के अंदर है अंसरूप से जैसे सागर की बूंद में वोई गुण तत्व है जो सागर के अंदर है जैसे सागर सौल्टी है ऐसे यो बूंद भी सौल्टी है तरल है ऐसे ही हम भगवान के ये अंश है आत्मा है इसलिए गुण धर्म आमारा और आमारी प्यवर कॉंशियसनेस का बगवान से मिलता है एक दम लेन हम उस इस्तिति पर नहीं है हमां हम प्यवरिटी को खो चुके इसलिए भगवान को भी पहचानते नहीं है और भगवान को तो दूर अपने आपको ही नहीं पहचानते और जीवन जीते हैं या तमोगुण में या रजोगुण में कोई-कोई संत सतोगुण में जीता है अपनी जीवन को कोई-कोई पुर्णा आत्मा सतोगुण में जीती है अपनी जीवन को नहीं सतोगुण सुखकारी है इसलिए तो भगवान ने देखो यहां पर कितना सुन्दर इस लोकों में ये तीनों गुणों का वर्णन किया है आर का चेप्टर रखा बगवानने सत्रु अध्या के प्रारव में आर बगवानने क्यों रखा? क्योंकि यह मनुष्य यह प्राणी यह पल्ची यह देवता यह देवियां यह ब्रह्मा बड़े-बड़े सभी आर के ही रूप है यह सारा हमारा शरीर यह आर का ही स्वरूप है जो जो आर हमने किया, खाया पिया, वो यह तो डवलप हुआ है चाहे वो मा के गर्व के अंदर कुछ आर मिला हो या भार आने पर इस्तन पान करके मिला हो या बड़े होने पर अन, जैसा भी अन खाया हमने अन खाया, बेजटेबल्स खाई, फ्रूट खाई, दूद पिया, माखन, मलाई खाई उसे से ये शरीर डवलप हुआ है तो प्रारम में टीचिंग देने वाली मा है वो पहला गुरू है समाज का, ये शरीर का बच्चे का, अपनी बच्चे का मा गुरू है जैसे जैसे माँ उसको खिलाती पिलाती है बच्चा खाता है, पीता है और बड़ा होता जाता है और उसकी भावना में वो जैसा भी खिलाती है वैसा जड़ पकड़ लेता है कि ये भोजन अच्चा है, मेरी माँ खिला दिये इसमें दोश क्या है? शुद दूद है गाय का, पनीर है, मक्षन है, घी है, मिसरी है गन्य का रस है, सुंदर गेहों की रोटिया है बास्मति चावल है, खागा के में में शरीर खुश है परसन्नू तो जो शुद माँ होती है वो सतोगुनी भोजन खुद भी करती है अपनी पती को भी करवाती है और अपनी बच्चों को भी करवाती है तो वो शरीर, उस परिवार के शरीर सतोगुन में प्रबल होते हैं उनके भावना में, मन मस्तिस्क में, बुद्धी में सतोगुन प्रबल वस्थाम होता है सतोगुन की परसंटेज हाई होती है बगी रजोगुन नीचे दबा रहता है तमोगुन और भी बिल्कुल दब जाता है सतोगुन दबा देता है लिए जिन घरों में बच्चों को वाइलेंटी फूड खिलाते हैं बच्वन से ही कैकडे का सूप पिलाओ गव के बच्चडे कठते हैं संसार में उचलते हुए खिलाओ कंछडे बिच्चु खिलाओ मक्ही मच्चर खिलाओ टोना मच्छी खिलाओ सूर, तीतर, कभूतर खिलाओ जैसे जैसे खिलाओ खिलाएंगे बच्चे को और खुद भी खाएंगे ऐसे उस परिवार में शरीर पैदा होती है, वो दुख दाई है, वो रजोगुन और तमोगुन के अंदर वो परिवार बढ़ा होगा, वो अंदकार में बटकेगा, दुख पाएगा, बीमारियों में छट पठाएगा, अपनी इस जनम को भी खराब करेगा, और अगले जनम को भी खराब करेगा, बच्चे दारू पियेंगे बड़े होगे, क्यों उनके पिता जी ने उनको सिखा दिया सारा, यह सीख गए, पिता जी बड़े ड्रंकार थे, तो बड़े होगे बच्चे क्या करें, वो भी होगी कर रहे हैं, और और ओरत क्या करें बेचारी, वो भी पी लेकिन साइन्टिस्ट भी बहुत क्लोज में गए हैं कि शराब ज्यादा शराब पीने से ये हमारे ब्रेन के सेल्स नस्ट हो जाते हैं पूरी तरह आदमी बिक्षिप्त पागल की तरह हो जाता है जीते जी ड्रंक हार्ड फिर भी हो कहते हैं कि थोड़ी मात्रा में एक पैक ज लें शास्तर तो वो थोड़ी मात्रा में भी अलाव नहीं करता आयरवेद तो बिल्कुल अलाव नहीं करता ना कोई जानवर खाना और ना शराब पीना ये दुखदाई हैं दुख शोकाम है प्रदा ये बीमारी को देने वाले चिंताओं को देने वाले और दुखों को दे देने वाले हैं रजोगुण है यह तमुगुण है तमुगुण तो पूर्ण तया विनष्ट कर देता है नहीं मनुष्य का ही नहीं सभी प्राणियों का भोजन प्रकर्ति ने नियुक्त किया है मनुष्यों के उपर दो विशेश करपा भगवान की स्वयम की है ओवदेश करते हैं शास्त्रों में भगवान ने गीता में काया कि पत्रम पुस्पम फलम तोयम यो में भक्तिया प्रैश्चती तद हम भक्ति उपरतम अशनामी प्रियतात्मना हम जो मेरा भक्त प्रेम से पत्ता गोभी पत्ते की सब्जियां बहुत आते हैं आप जानते हैं चोडाई, पालग, पत्ता गोभी पत्ते में सारी वेजिटेव बला गई है पुस्पम, फूल, फूल गोभी, फूल, गुलाब के फूल, कमल के फूल, कमल डंडी, कमल ककडी यह सब सब्जियां बनते हैं पत्रम, पुश्पम, फलम, फल, सुन्दर फल, तमाम फल है, यह अन्भी फल है, अन्भी फल है, ड्राइज फ्रूट से, फ्रूट से, यह सब फल है, पत्रम, पुस्पम, फलम, तोयम, तोयम यानि जल, शराब नहीं बोला भगवान ने, कि कोई इस बक्त मुझे शराब अरपन करे, तो मैं सुईकार करता हूँ, ग्रहन करता हूँ, मैं भी पैग मार लेता हूँ, कि मेरे बक्त ने अरपन किया, ने भगवान नहीं खा, तोयम मि बुद्धी के लोग होते हैं, वो जल पान करते हैं, जल पीते हैं, ना कि शराब, कोको कोला भी और पैपसी कोला भी, उनके लिए बीमारी का घर है, नहीं पीते हैं, है ही, प्रूफ है, इस बात का, इन यूयर्क सिटी के अंदर, यहां के गवर्नर, कितनी कौशिश मायर, मयूर, कितना कौशिश करते हैं, इसको बंद करने के लिए, कि सुगरी चीजे मत पी हो, पैपसी कोला, कोको कोला, इसे डायबेटिक्स परकड़ती हैं, बीमारी आप है, बढ़ती हैं, नहीं, तोयम, ज फिर दूद है, मक्षने, मलाई है, घी है, दही है, अम्रित है, पांच अम्रित का हाई रवेद ने, और शास्त्रों ने, पंच अम्रित, दूद है, दही है, घी है, मिश्री गुड़, कन्ये का रस है, मीठा, यह सब अम्रित जेल है, यह पांच अम्रित है, पंच अम्रित कहके बोला, भगवान को अरपन करते हैं, जिसे हमारी बुद्धी में गुसे, कि जो चीज भगवान परमिश्वर स्वीकार कर रहे हैं, गिरेन कर रहे हैं, वो कितनी उत्तम होगी, इसलिए उनको अम्रित का न जो गव को आपने हरी गास खिला करके घर में पालाओ, प्रोटेक्शन दियाओ, जंगली जानवरों से बचायाओ, रखाओ, वो आपको और अपनी बच्छने को जो दूद्ध रिलीज करती है, वो दूद्ध का बहुत महत्व है, उस दूद्ध का पान करना चाहिए, पीना जाहिए, वो गुणकारी दूद्ध है, लेकिन जिन गायों की डेरी में से, डेरियों में से, दूसरी पडोसी गायों को ले जा ले जाके काटा जा रहा है, और जो बच गई बैलेंस में, उनको अननेचरल प्रकरत रूप से, एक लंबा इंजक्शन दे करके, और एलेक्ट् थुनों में एलेक्ट्रिक मसीन की द्वारा, जो दूद को निकालते हैं, खीचते हैं, वो दूद में कहाँ प्रेम, और कहाँ वो तत्व, जो तत्व एक सुन्दर पाली हुई गाय के दूद में होता है, याद रखे हैं, जब मा भी अपनी बच्चे को दूद पिलाती है, जिस हिसाब से भी इस्तंपान करा रही है, उसी प्रकार से उस दूद से उस बच्चे की बुद्धी और मन डवलप होते हैं, और भावना, इसलिए जो सच्चे इरदे की माता हैं, वो बच्चों को दूद पिलाते हुए, इस्तंपान, बोटल का दूद नहीं, अपनी इस्त उपर सेल आ रही है, बालों में उली डाल रही है, वो प्रेम रिलीज कर रही है उस बच्चे को, वो उसका हिर्द है प्रेम भरा होगा, वो जीएगा जब तक, लिएन आज कल तो अस्पताल में पैदा होता है, बच्चा हुआई बोटल शुरू कर देते हैं, वो भी मा के द बोटगार के देती है, कि पीले, टाइम हो रहा है मुझे जानेगा, मेरा वक्त हो गया, पीले पीद, पी नहीं कुआम पड़, कैसे ही प्रेम इर्दे में, प्रेम पेगा बच्चे के यह, आहार का बड़ा महत्व है, हमारे शरीर जो यह दिखाए दे रहे हैं, यह आहार के है, यह हमारा शरीर, दूसरा प्राण में कोश है, जो हमारी ब्रीधिंग्स चलती है, प्राण वाईव अंदर जाती है, और अपान भार आती है, यह दूसरा है, यह यहनि हम कहां पर पांच कोशों के, परकोटे के बीतर बैठी हुई एक आत्मा है, उसका वरनन करती है पर प्राण में कोश है, इनका बहुत बड़ा-बड़ा महत्व है इनका, आपके सांसों का, आपके प्राणों का, चलने का क्या प्रियोजन है, वो प्राण ऐसे ही काम करवा लेता है, क्रोध में जब प्राण वायू पान अपान चलता है, सांस लेते हैं और सांस छोडते हैं, क्रोध में कुछ और रूप हो जाता है इनका, बोजन करते हैं उस समय कुछ और रूप हो जाता है, सोते हैं जब और रूप हो जाता है, काईए कि प्राण में कोश ही आपके रूप को चेंज करता है, आपके वातवन को चेंज करता है तो आपकी प्राण में कोश भी अन्न में कोश के बाद निर्मित हुआ बना है